उन्होंने अपने सियासत के गुर सीखे हैं। दलगत राजनीति से ऊपर उठकर मुलायम सिंह यादव ने अपनी एक अहम भूमिका देश की
कि जहाँ बीस करोड़ लोग गरीबी के नीचे हों, जहाँ अभी भी स्वास्थ्य और सेवा के क्षेत्र में बहुत बड़ी संख्या में लोग वंचित हों, तो कुछ सशक्त नेतृत्व की आवश्यकता रहती है। और वैसे भी लोकतंत्र में एक मजबूत नेतृत्व की भी आवश्यकता रहती है। ऐसी परिस्थितियों में जब देश चारों तरफ से कई संकटों से भी और कई संघर्षों से गुजर रहा है, मजबूत नेतृत्व हर स्थल पर, हर पार्टी में, हर विचारधारा में उपस्थित रहे तो वो लोकतंत्र को भी मजबूत करता है।
तो जब जब देश मुश्किल में रहा तब तब मुलायम सिंह यादव के उस मजबूत नेतृत्व को हमने देखा जिसके जरिए उन्होंने राजनीतिक दल से उठकर, विचारधारा से उठकर हर एक दल को साथ लेकर चलते हुए नजर आए, क्योंकि उन्हें पता था कि लोकतंत्र में अगर मजबूती प्रदान करनी है तो सत्ता पक्ष के साथ साथ विपक्ष की भी अहम भूमिका होती है। महज पंद्रह साल की उम्र में उन्होंने जिस तरीके से आंदोलन से शुरुआत की और फिर पहला चुनाव उन्नीस सौ सड़सठ में उन्होंने जीता विधायक के तौर पर और लगातार चुनाव जीतते हुए एक ऐसा मुकाम हासिल किया कि जब उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने अपनी एक अलग पार्टी खड़ी की समाजवाद के नाम पर, जिसका नाम आगे जाके समाजवादी पार्टी हुआ।
और आपको बता दें, जिस तरीके से तस्वीरें अब सामने आ रही हैं, कौन सी वो पार्टी है जिसका कोई भी नेता शोकाकुल ना हो और हो भी क्यों ना, नतमस्तक हो भी क्यों ना मुलायम सिंह यादव के कद के आगे, क्योंकि जिस तरीके से उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार उन्होंने चुनाव जीता और उसके बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में पहली बार वो यूपी के मुख्यमंत्री बने, लेकिन ग्राउंड जीरो से उन्हें काम करने की बहुत जरूरत पड़ी और ऐसे में वो साइकिल का सहारा लेते थे और साइकिल साइकिल लोगों के बीच पहुंचते थे और प्रचार करते थे।
बिल्कुल, और फिलहाल सैफई में किस तरीके की तस्वीरें नजर आ रही हैं, क्योंकि सैफई उनकी कर्मभूमि रही है, जन्मभूमि रही है। और सीधा मैं रुख करना चाहूंगी, दिनेश मेरे सहयोगी सैफई से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आप दिनेश, आज एक युग का अंत हो गया है, लेकिन सैफई के लिए जो काम उन्होंने किया है, उस एक एक मील का पत्थर जो रखा।
समर्थकों के प्रति भी अपनी संवेदना व्यक्त करता हूं। श्री मुलायम सिंह यादव जी।